नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका K2 NETWORKS में और gup shup with drx में। एक बार फिर मैं पवन कुमार आप लोगों के साथ। तो आज की गपशप शुरू करते हैं एक दोस्त के कमेंट से, जिसने विकास, dr. vilas jagdale जी के वीडियो में कमेंट किया था। बहुत ही आसान शब्दों में उसने इस वायरस को एक्सप्लेन भी कर दिया। अगर वाकई में ये ऐसा है तो हमारी जो सरकार है, मौजूदा सरकार क्या कर रही है? तो चलिए शुरू करते हैं आज की गपशप। गपशप शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक दोस्त है जिसने dr. vilas jagdale जी की पोस्ट पे अपना कमेंट किया था, तो उस कमेंट को मैं आपको पढ़ता हूँ। बात 2020 के पहले की है, जब कोविड नाइन्टीन शब्द का आविष्कार नहीं हुआ था। हम लोग स्वस्थ हुआ करते थे, खांसी जुकाम बुखार मानो एक आम बात थी। घर में किसी न किसी को लगा ही रहता था, चाहे वो ठंड का मौसम या फिर गर्मी बरसात, ये बीमारी हमारे बीच उत्पन्न होती और ख़त्म भी हो जाती। किसी एक को पहले सर्दी होती, फिर हल्का या तेज बुखार, कफ, खांसी, धीरे धीरे पूरा घर चपेट में आता था। और फिर जब लोग इससे उबर आते थे, मेडिकल स्टोर से ली गई दवा या चिकित्सक के परामर्श से। और जब कभी मुझे जुकाम खांसी होती तो मुझे याद है कि मैं माँ से कहा करता था कि खाने का स्वाद नहीं आ रहा, तो फीका, सब फीका फीका लग रहा है, और ना ही गंध महसूस, गंध या फिर खुशबू का एहसास होता मुझे जब तक जुकाम सही ना हो जाता। फिर एक दिन एक बहुत बड़ी संस्था का ध्यान इस बीमारी के ऊपर जाता है, एक ऐसी बीमारी जो लोग, जो विश्व के हर व्यक्ति को साल में एक दो बार होती है। अरबों खरबों का व्यापार मात्र एक बीमारी के नाम बदलने से हो सकता था, उनको अच्छी तरह से पता था। सबसे पहले वुहान से बीमारी लॉन्च की जाती है। एक किट तैयार की गई जो हमारे शरीर में पहले से ही मौजूद वायरस को डिटेक्ट करती है। यूं तो हमारे शरीर में सैकड़ों की तादाद में वायरस हैं, उनमें से ए, उनमें से ही एक का नाम इस बड़ी संस्था ने कोविड नाइन्टीन रख दिया। बीमारी लॉन्च हो चुकी थी। अब दो काम इनके सामने थे। पहला, इनको पूरे विश्व में कैसे फैलाया जाए। दूसरा, इस बीमारी को बहुत बड़ी बीमारी बताकर लोगों में दहशत पैदा की जाए, पैदा किया जाए। पहले तो वो संस्थान बोलती है कि इस वायरस से डरने की जरूरत नहीं है, मनुष्य से मनुष्य में नहीं फैलती, आप लोग आराम से एक देश से दूसरे देश में भ्रमण कर सकते हैं।
अब जब कई देशों में लोग वुहान से जा चुके थे तब इनका बयान आता है कि मनुष्य से मनुष्य में वायरस फैलता है और सबको मास्क पहनने और दूरी बनाकर रहने की हिदायत देता है। अब खेल शुरू होता है टेस्टिंग का। अब विदेशों से जितने लोग आ रहे थे सबकी टेस्टिंग शुरू। किट ने अपना कमाल दिखाना शुरू किया, लोग पॉजिटिव निकलने लगे और लक्षण भी संस्था ने ऐसे बताए जैसा मैंने शुरुआत में बताया था कि सर्दी, जुकाम, बुखार, स्वाद ना मिलना, सूंघने की शक्ति कमजोर होना, ये ऐसे लक्षण थे जो हमें बचपन से महसूस होते आ रहे हैं। एक लक्षण और उसने बताया कि सांस लेने में तकलीफ। इसका सबसे बड़ा कारण मास्क है। अगर आप नियमित मास्क का प्रयोग करते हैं तो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी, जिस वजह से हमें सांस लेने में तकलीफ का सामना करना पड़ता है। ज्यादा बात ना खींचते हुए मैं प्रमोद आप सभी से यही विनती करता हूं कि अब आप सब लोग इस झूठे कोरोना बीमारी से उबर कर बाहर आएं, जिंदगी पहले की तरह बिना किसी डर के, बिना किसी मास्क के और बिना किसी सैनिटाइजर के जिए। ये खांसी जुकाम अपने आप ही ठीक हो जाती है। टेस्ट कराने से बचें, अस्पताल तो बिल्कुल भी ना जाएं। उपचार के नाम पर काला धंधा चल रहा है। जो भी मृत्यु दर दर्ज हो रही है वो अस्पताल जाने के बाद ही उपचार के दौरान दी गई दवाइयों से हो रही है। कोई किडनी फेल होने की वजह से तो कोई हृदयघात की वजह से मर रहा है। अस्पताल में अभी तक एक भी व्यक्ति की घर पर रहकर मृत्यु नहीं दर्ज की गई। मास्क का प्रयोग बंद करें। सभी देशों से देशों में इस फेक बीमारी पर बीमारी का पुरजोर विरोध किया जा रहा है। लोग अब जागरूक हो चुके हैं। आप भी अपने आगे आप भी आगे आइए, इस शब्द बदलू बीमारी को जड़ से उखाड़ फेंकते हैं। डॉक्टर प्रमोद सिन्हा जिन्होंने ये कमेंट किया था। तो इस मैसेज में डॉक्टर प्रमोद जी ने बहुत ही सिंपल शब्दों में इस बीमारी को पूरी तरह से जो है एक्सप्लेन कर दिया। अगर बात इस तरीके से है तो इस स्थिति का जिम्मेवार कौन? तो ये था प्रमोद जी का मैसेज। बाकी ander ki bat हम क्या जाने, उनका विचार था। मैंने इस मैसेज को डॉक्टर विकास जगदाले जी के वीडियो के कमेंट सेक्शन में पढ़ा, तो मैंने सोचा कि आप लोगों तक मैं इस मैसेज को ज़रूर पहुंचाऊं। मुझे ये मैसेज इंटरेस्टेड लगा और मैं वैसे भी विकास vilas jagdale जी हैं, dr. bisawaroop roy choudhary जी हैं, तरुण कोठारी जी हैं, डॉक्टर तरुण कोठारी जी हैं, तो मैं वैसे भी इन लोगों को फॉलो करता रहता हूं, इनके विचारधाराओं से ओतप्रोत होता रहता हूं। तो आज का जो गपशप थी वो मेरी इसी कमेंट्स पर आधारित थी। अगले वीडियो में मैं दोबारा आप लोगों के साथ मिलूंगा, तो तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। लाइक करना ना करना वो डिपेंड करता है कि आपको वीडियो कैसा लगा, पर देखें ज़रूर। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को दबा के आपको जो है उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी मेरे वीडियोस की। तो तब तक के लिए नमस्कार, आगे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। जय हिंद।